उत्तर प्रदेश के बदायूं जिले से ऑनर किलिंग की एक दिल दहला देने वाली वारदात की खबर सामने आई है। यहाँ एक पिता ने मंगलवार सुबह चार बजे बेटी और उसके प्रेमी को फावड़े से काट डाला और फिर खून से सना फावड़ा लेकर सीधा थाने पहुंच गया और वहां सरेंडर कर दिया। बताया जा रहा है कि सुबह के चार बजे प्रेमी अपनी प्रेमिका से मिलने के लिए पहुंचा था, तभी दोनों को लड़की के घर वालों ने देख लिया। पहले दोनों को जमकर पीटा गया और उसके बाद पिता ने फावड़े से दोनों को काट डाला। कत्ल करने के बाद आरोपी पिता फावड़ा लेकर थाने पहुंचा और पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। वहीं इस वारदात की सूचना पर डीआईजी डॉक्टर ओपी सिंह घटनास्थल पर पहुंचे और लोगों से पूछताछ की। लड़के के परिजनों की ओर से तहरीर दी गई है और आरोपी के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज किया गया है। दरअसल यह पूरा मामला बिलसी थाना क्षेत्र के गांव परौली का है। यहां रहने वाले 20 साल के सचिन भार्गव का गांव की ही रहने वाली महेश की बेटी नीतू से ढाई साल से प्रेम प्रसंग चल रहा था। दोनों के परिजनों को भी इसकी भनक थी। ऐसे में दोनों पक्षों के बीच अक्सर तनातनी चलती रहती थी। बंदिशें भी दोनों पर लगाई गई, लेकिन दोनों नहीं माने। फोन पर उनकी बातें होती थी। इसके अलावा भी वह छुप छुप कर मिला करते थे। सोमवार की सुबह तकरीबन चार बजे सचिन अपनी प्रेमिका नीतू से मिलने के लिए उसके घर पहुंच गया। इसी बीच नीतू के परिजन जाग गए और जैसे ही उन्होंने बेटी नीतू को उसके प्रेमी सचिन के साथ देखा तो वह भड़क उठे और उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया। इससे पहले कि दोनों वहां से भागते, परिजनों ने उन्हें पकड़ लिया। दोनों को तो पहले जमकर पीटा गया और उसके बाद पिता ने कमरे में रखे फावड़े से पहले प्रेमी पर ताबड़तोड़ वार किए और फिर अपनी बेटी के सिर पर फावड़े से वार करने शुरू कर दिए। दोनों को फावड़े से तब तक मारा गया जब तक कि दोनों ने दम नहीं तोड़ दिया। घर के दरवाजे से चंद कदम दूर दोनों की हत्या की गई। इस हत्याकांड के बाद लड़की नीतू के घर वाले तो भाग गए, लेकिन पिता फावड़ा लेकर सीधे थाने पहुंच गया और वहां सरेंडर कर दिया। अचानक खून से सना फावड़ा लेकर लड़की का पिता जब थाने पहुंचा तो वहां तैनात पहरेदार के भी होश उड़ गए। पिता ने पहरेदार को बताया कि उसने अपनी बेटी की हत्या कर दी है और उसके प्रेमी को भी फावड़े से काटकर मार डाला है, उसे गिरफ्तार कर लो। कुछ पल के लिए तो पुलिस भी हैरत में पड़ गई। इसके बाद पुलिस ने आरोपी को हिरासत में लिया और फिर उसे लेकर घटनास्थल पर पहुंची। यहां पुलिस ने देखा तो पूरे घर में खून ही खून बिखरा हुआ था और मेन गेट के पास दोनों की लाशें पड़ी हुई थी। आरोपी पिता महेश ने इतनी बुरी तरीके से दोनों के चेहरे पर फावड़ा मारा था कि दोनों के चेहरे पहचान में नहीं आ रहे थे। गेट के बाहर तक खून ही खून पड़ा हुआ था। पुलिस ने किसी तरह के दोनों के शवों को कब्जे में लिया और पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। फॉरेंसिक टीम ने भी मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल की। इसके बाद सचिन के घर जाकर उसके परिजनों से पुलिस ने पूछताछ की। सचिन के परिवार की तरफ से तहरीर दी गई है, जिसके आधार पर पुलिस ने महेश और उसके परिवार पर हत्या का मुकदमा दर्ज कर लिया है और आगे की जांच पड़ताल की जा रही है।